नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है Chartmojo के नए वीडियो में। आज के दिन थोड़ा सरप्राइजिंग मूव देखने मिला और सरप्राइजिंग इसलिए क्योंकि एक वन वे फॉल हमें देखने मिल गई। तो लास्ट वीडियो के अंदर चलो एक चीज अच्छी हुई कि मार्केट ने मॉर्निंग के फर्स्ट कैंडल के अंदर ही प्रीवियस डे लो तोड़ दिया, तो हमें ज्यादा कंफ्यूजन नहीं था। लास्ट सेशन के लिए हम जो चार्ट स्टडी करके गए थे उसमें हमने देखा था कि अगर ये प्रीवियस डे कैंडल का लो ब्रीच हो जाता है तो फिर मार्केट थोड़ा गैप फिल कर सकता है नीचे, लेकिन थोड़ा गैप नहीं फिल किया, मार्केट ने कुछ ज़्यादा ही गैप फिल कर दिया आज। और मार्केट ने इवन काफ़ी पुराने गैप्स के लिए भी एक बार चैलेंज कर दिया था। अगर हम देखते हैं तो पुराना कौन सा गैप बाकी रह गया है, पुराना आपको देखेंगे तो यहाँ पे दो गैप बाकी रह जाते हैं, एक बीस हज़ार आठ सौ के आसपास और एक ये वाला जो दिसंबर का गैप था जहाँ पे अगेन स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट बनने की जो एक बार नया डेटा आया था इलेक्शन के बाद, इलेक्शन के रिजल्ट के बाद स्टेट के, तो यहाँ पे एक अच्छा गैप अब हमें देखने मिला और ये वाला भी गैप बन गया था। तो ये दो गैप थे, जिस हिसाब से पेस पकड़ ली थी मार्केट ने उस हिसाब से लग रहा था कि आज मार्केट कुछ you know नीचे वाले गैप ना फिल कर दे, लेकिन नियर अबाउट मार्केट ने रिवर्सल ले लिया। और अब मार्केट अगर हम देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फॉल है, काफ़ी सरप्राइजिंग फॉल है। और सरप्राइजिंग हम इसलिए बोलेंगे क्योंकि ऐसा I don't think कि किसी ने भी ऐसा एक्सपेक्ट किया रहेगा। और खासकर जो हम एग्जिट पोल के जो डेटा देख रहे थे वो गलत होते हुए साबित क्लियरली दिखाई दिए हैं। उस बेसिस पे लास्ट सेशन के अंदर एक ये अपसाइड की मूव थी। और मूव में क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पे यहाँ पे पहले बेयर ट्रैप हुए और बाद में आज हमको देखने मिला कि बुल ट्रैप हो गए। तो इस तरीके से कुछ मार्केट का रुझान था। एक बार मैं आपको फाइव मिनट का चार्ट दिखा देता हूँ। एक एक ही चीज पॉजिटिव हम मानेंगे अपने लिए कि आज अच्छा है, चलो मार्केट ने ज्यादा कंफ्यूज नहीं किया। ओपनिंग कैंडल सीधा हम देख रहे हैं कि ओपनिंग ही हल्की गैप डाउन हुई। कल की क्लोजिंग थी ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड, हमको लो दिखाई दे रहा था तेईस six twenty three thousand sixty six पे। गैप डाउन ही पहले पांच मिनट का कैंडल ऐसा हुआ कि लो के नीचे, तो कॉशन मोड तो I think एक बार आ, सारे मार्केट पार्टिसिपेंट आ गए होंगे कि अचानक से you know कल का गैप ओपनिंग में ही ब्रेक हो गया है, बट इतना ज्यादा गिरेगा, ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे आप देख रहे हो ये जो पुल बैक मैक्सिमम, मैं भी पर्सनली यही सोच रहा था कि ये वाला जो पुल बैक है बाईस पांच सौ वाला जो गैप है, फाइनली इसके बाद संभल के थोड़ा साइडवेज होगा, लेकिन फिर जिस हिसाब से और रुझान आते गए उस हिसाब से आ, हम देख रहे हैं फिलहाल जो करंट में डेटा देख पा रहा हूँ वो नियर अबाउट 239 का दिख रहा है डेटा मेरे को। सो ये एकदम काफी बेकार परफॉर्मेंस थी आ, अगर हम अकेली बीजेपी की नंबर्स देखें तो। अब दोस्तों ओवरऑल जो स्पेकुलेशन था 400 जो अनुमान लगा रहे थे वो तो अब खत्म हो गया है पूरी तरीके से। अब यहाँ पे स्पेकुलेशन ये बन रही है मार्केट में कि गवर्नमेंट के अंदर बाकी और डेटा कैसे निकल के आएंगे। खासकर अगर अभी देख रहे हैं तो पॉजिटिव तो है कि करंट गवर्नमेंट ही कंटिन्यू करेगी, बाकी मार्केट के ऊपर देखते कल किस हिसाब से वॉलेटिलिटी बनेगी। वैसे विक्स आज थर्टी के तरफ टच कर दिया। हमने विक्स में देखा था कि विक्स यूजुअली गिरता है इलेक्शन वाले दिन, लेकिन आज क्या हुआ, विक्स बढ़ गया। तो दो चीजें हमें देखने मिली कि मार्केट के अंदर एक तो बुरी तरीके से रॉन्ग डेटा आया और उसके बाद विक्स भी बढ़ गए, क्योंकि मार्केट इतनी तरीके से जो नीचे गिरा है इस वजह से विक्स बढ़ गए ऑन दी हायर साइड। अब हमने जो वैसे निफ्टी के अंदर स्प्रेड बनाया था उसमें इतना कुछ इश्यू नहीं आएगा, क्योंकि मैंने आपको बता दिया था कल ही कि ओपनिंग टाइम पे हम उसको एक बार देख सकते हैं, निकल सकते हैं। और स्प्रेड के अंदर जो डिफरेंस आ गया था वो हंड्रेड पॉइंट्स का था। एंड I am sure कि जब ये नीचे भी गिर रहा होगा तो भी स्प्रेड के अंदर थोड़ा पॉजिटिव ही एक बार डिफरेंस बना रहेगा। अब दोस्तों अब क्या करना चाहिए, मार्केट के अंदर काफ़ी एक बड़ी गिरावट है। अब मार्केट यहाँ पे कुछ ना कुछ न्यूज़ फ्लो ढूंढेगा। अगर मैं डाउ देखूं, हालांकि डाउ भी कम सरप्राइज नहीं दिखा रहा, ये डाउ का चार्ट आप देख सकते हैं, पाँच मिनट का अगर हम चार्ट लगाएंगे तो कल इसने अपनी जो अपसाइड की मूव थी वो गिव अप कर दी, जो इतना अच्छा रिवर्सल दिया था डाउ ने वो गिव अप कर दिया, और अभी वापस ये अपने एक साइडवेज एक बार ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। सो ओवरऑल ये नीचे का अपना जो सपोर्ट है उसको रिस्पेक्ट करते हुए थोड़ा साइडवेज होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे हम थोड़ा बहुत माइनर पॉजिटिव ही लेंगे। पॉजिटिव बात हमें ब्रेंट में देखने मिली दोस्तों। ब्रेंट के अंदर मैंने आपको बताया था 80 अगर लेवल तोड़ेगा तो 80 लेवल तोड़ने के बाद 77 की तरफ हम बढ़ जाएंगे। एक ही दिन के अंदर लगभग आज अभी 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 जस्ट 77 लेवल आ गया है। अब दोस्तों यहाँ पे फिर से हम एक बड़ा लेवल का एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं, लेकिन किस लेवल के नीचे जाएगा तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, सबसे पहले ये जो ब्रॉडनिंग एक बार वेज है इसका मैंने लेवल निकाल के इधर रख दिया है। तो मेरे हिसाब से 76.2 का ये जो लेवल है यहाँ पे थोड़ा बहुत ब्रेंट रुक सकता है। 76 के अगर नीचे जाता हुआ दिखाई दे आज तो फिर 75 और 74 के भी लेवल हमको खुलते हुए दिखाई देंगे। तो 75 एंड 74 ये लास्ट लेवल यहाँ तक मैं उम्मीद करूंगा अगर 76 ब्रीच होता है तो। ओके, अब चलो चलते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी पे। यहाँ पे लेकिन थोड़ा टफ हो जाएगा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं निफ्टी का चार्ट काफी कैंडल ने बड़ा एनगल्फ कर दिया है। इंपॉर्टेंट क्या होगा, आज के कैंडल का लो 21,250 के आसपास, तो 21,200 ये लेवल अगर ब्रीच होगा दोस्तों तो फिर डाउन साइड एक अच्छा खासा हम जा सकते हैं। अब फिलहाल नीचे के साइड पे हम लेवल नहीं निकाल सकते, लेवल निकलेंगे तो सीधा गैप वाले दो लेवल निकलेंगे। ओके, 21,200 अगर टूटता है कल तो 20,900 और उसके बाद एक बड़ा नीचे गैप है 20,300 का आसपास। हालांकि पॉसिबिलिटी काफी कम है।
लेकिन ऐसा ही हमको कल भी लग रहा था कम पॉसिबिलिटी में, और वही प्ले हो गया। ऑन द हायर साइड आप बात करते हैं, चलो तो हायर साइड के अंदर मेरे हिसाब से मार्केट में इक्कीस बाईस थ्री ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड ये लेवल को हम वापस लेके आते पिक्चर में। अब ये लेवल को मैं इसलिए लेके आया क्योंकि ये लेवल पे ना हम काफ़ी बार अटके हैं। देखो सो यहाँ पे हम फंसे थे बाईस तीन सौ पे, फिर हम यहाँ पे फिर से एक बार फंसे बाईस तीन सौ, मतलब एक नीचे थे, और फिर उसके बाद अगर आप देखो तो यहाँ पे फिर से हम थोड़ा बहुत हॉल्ट लेते हैं बाईस तीन सौ पे। तो अगर दोस्तों बाईस तीन सौ हम निकालते हैं तो थोड़ा एक अटेम्प्ट बन सकता है, एग्रेसिव अटेम्प्ट नहीं होगा, लेकिन अगला एक अटेम्प्ट बन जाएगा बाईस पाँच सौ और ट्वेंटी टू आठ सौ को आठ सौ को वापस एक बार रिक्लेम करने के लिए एक बार अटेम्प्ट बना सकता है मार्केट, लेकिन ट्वेंटी टू तीन सौ निकलना ज़रूरी हो जाता है। हमने देखा है पिछले, आ, पिछले जब स्विंग बनी, सी दिस, यहाँ पे स्विंग बनती है तो ये लोअर मोस्ट सपोर्ट एरिया था, इस एरिया के ऊपर जब भी ऊपर जाता था तो फिर अपने हायर लेवल के ऊपर ही चले जाता था। सो इस वजह से सेम हम बाईस तीन सौ को एज एन इंपॉर्टेंट लेवल मानेंगे। अब दोस्तों बैंक निफ्टी की बात करते हैं। यहाँ पे बैंक निफ्टी ऑलमोस्ट सर्किट लगाने चले गया था। अगर सर्किट लगता तो 45 मिनट का होल्ड लगता, क्योंकि वन थर्टी के पहले वो सर्किट अगर लग जाएगा मार्केट में। अभी यहाँ पे सर्किट तो चलो अच्छी बात है नहीं लगा, लेकिन ये जो चैनल पैटर्न के अंदर से ब्रेकडाउन हमें दिखाया है बैंक निफ्टी ने वो थोड़ा अच्छा नहीं था। हम उम्मीद कर रहे थे कि ये चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट देखने मिलेगा, पर यहाँ पे इसने उल्टा करके नीचे के साइड दे दिया। तो इसमें भी अपने इसने पूरे एक बार लेवल नहीं दिखाए, थोड़ा सा और अगर ये नीचे जाता तो लेवल भी ख़त्म करता। अब यहाँ पे अगर कुछ न्यूज़ फ्लो गड़बड़ आते तो ये अपने लेवल की ओर ज़रूर बढ़ेगा नीचे एक बार। और सपोर्ट अगर हम बात करते हैं बैंक निफ्टी पे तो फोर्टी फोर छः सौ के आसपास एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। ऊपर के साइड की बात करते हैं, अब ऊपर के साइड ये जो चैनल की लाइन जा रही है ये इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तो दोस्तों मेरे हिसाब से अगर फोर्टी एट दो सौ के ऊपर गए तो वापस से एक बार हज़ार पॉइंट बढ़ने के चांसेस बनेंगे। तो फोर्टी एट दो सौ के ऊपर फोर्टी नाइन थाउजेंड और फोर्टी नाइन फाइव हंड्रेड का एक बार हम एक्सपेक्टेशन लगा सकते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी अब कंफ्यूजिंग सिनेरियो बन गया है। मिड कैप का भी वही हाल है। मिड कैप निफ्टी ने भी अपना ये चैनल पैटर्न ब्रीच कर दिया और यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो नीचे के साइड चले गया। ओवरऑल सपोर्ट है। मेजर डेंट हमें कहाँ पड़ा है? मेजर डेंट अगर हम एफएनओ के पीएसयू काउंटर देखें जहाँ पे सबसे अच्छी थीम चल रही थी, पावर थीम के अंदर भी बड़ा डेंट है। अगर हम देखें बैंक्स भी, पीएसयू बैंक्स के अंदर भी डेंट आ गया और डिफेंस के काउंटर के अंदर भी डेंट। तो जो भी ये सारी अच्छी थीम चल रही थी सब 25% की ओर लगभग एक बार इनके अंदर करेक्शन देखने मिला और साथ में सारे ही you know सभी पीएसयू काउंटर के अंदर काफी एग्रेसिव करेक्शन था। और आई अगर हम देखें तो ऑयल मार्केटिंग कंपनी के अंदर भी करेक्शन था। ओवरऑल अच्छा क्या था? अच्छा के अंदर देखें तो एफएमसीजी एक अच्छा काम कर रहा था आज। उसके अलावा ऑटो के जो टू व्हीलर स्टॉक थे वो अच्छे कर रहे थे। और एफ एम सी जी के अंदर सिन गुड्स वाले प्रोडक्ट भी ले लो तो वो मैकडॉवल यू बी एल टाइप्स वो भी एक बार सही कर रहे थे। अभी दोस्तों यहाँ पे लॉन्ग साइड के लिए अभी और शॉर्ट साइड के लिए इस वीडियो के अंदर फिलहाल हम डायरेक्ट चार्ट स्टडी नहीं करेंगे, थोड़ा अभी हमें वेट करना होगा क्योंकि विक्स घटने के बदले बढ़ गई और वॉलेटिलिटी काफ़ी बड़ी बनी है। तो मेरे हिसाब से अभी एक दो दिन सेटल अगर एक बार हम मार्केट को होने दे तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि ये स्पेकुलेशन के अंदर मैं बता रहा हूँ आपको। बाकी इन्वेस्टमेंट के अंदर अगर कोई देख रहा है तो अपने आप थीसिस लगा सकते हैं। जैसे पीएसयू स्टॉक्स के अंदर अभी भी कुछ ऐसा दिक्कत नहीं है, लेकिन क्योंकि ज़्यादा गिर गए हैं और नेक्स्ट अब फॉलो अप मूव आती है या नहीं आती है, अब हमें आज के दिन पता लगाना थोड़ा मुश्किल होगा। तो कल का जो क्लोजिंग सेशन हो जाएगा उसमें थोड़ी बहुत क्लैरिटी मिल सकती है कि क्लोजिंग किस हिसाब से बनती है। अगर आप ये मिड कैप का चार्ट देखो तो मैं हमेशा इस, इसी एक बिहेवियर के ऊपर आपका ध्यान एक बार दिलाता हूँ कि ये जो बड़ा एक फॉल मिलता है उसके बाद नीचे एक बार लो कट किया, ग्रीन कैंडल, यहाँ पे बड़ी कैंडल फिर ग्रीन करके रिकवरी, यहाँ पे एक फॉल मिला, ग्रीन कैंडल थोड़ी बड़ी रिकवरी, यहाँ पे एक बार सेम लो टच किया रिकवरी। तो हम देख रहे हैं कि थोड़ा बिहेवियर वापस शायद रिपीट हो जाए। इंपॉर्टेंट बस कल का लो रहेगा, और कल का अगर लो टूटता है, चलो बुरी न्यूज़ फ्लो के कारण मिड कैप में, लेकिन कल 45 400 नहीं टूटना चाहिए अगर कुछ ज़्यादा ही बुरा होता है। और ये अगर होल्ड होता है तो फिर हम धीरे धीरे साइडवेज कंसोलिडेट करते हुए ऊपर जाने चाहिए इन दी लॉन्ग रन। अब बात करते हैं दोस्तों यूएस यील्ड की, जो कि साथ देते हुए दिखाई दी है। अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ तो बॉन्ड यील्ड अच्छी खासी गिर रही है, आज चौथा दिन है नीचे जाने का। और डाउ को अगर हम देखते हैं तो आज थर्ड डे ये अटेम्प्ट करेगा, क्योंकि हम देख रहे हैं कि एक छोटा पॉज, बड़ी एक ग्रीन कैंडल, रेड कैंडल के अंदर थोड़ा सेलिंग प्रेशर, पर विक बड़ी है, इसका मतलब जैसे ही डाउ नीचे आया तो लोगों ने इसको पुश किया ऊपर। आज की कैंडल जैसे ही डाउ के अंदर 38,850 के ऊपर निकलेगी, हम सीधा 39,200 पे आई थिंक डाउ को देखने चाहिए। अब ये सबसे हमारा थोड़ा सेंटीमेंट सुधरेगा मैक्रो का, लेकिन डोमेस्टिक फैक्टर अब ज़्यादा वेट करेंगे। डॉलर इंडेक्स पे चलते हैं। डॉलर इंडेक्स भी ब्रेकडाउन एक बार कर रहा है, तो यहाँ पे एक एच एन एस का पैटर्न बन गया है और यहाँ पे एक ब्रेकडाउन की तैयारी कर सकता है। ऑलमोस्ट 103.8 के नीचे अगर चले जाए तो यहाँ पे ब्रेकडाउन हमें देखने मिल जाएगा। तो ये दोनों फैक्टर अच्छे लग रहे हैं। ब्रेंट हमने जैसा सोचा था उस हिसाब से आ गया है नीचे।
ओवरऑल ये सारी चीज़ें हमारे फैक्टर में ग्लोबल कमोडिटी थोड़ी सॉफ्ट हुई है, अगर आप देखते हो तो ब्रेंट तो हुआ ही है, लेकिन बाकी मेटल्स के अंदर भी करेक्शन चल रही है। अब उसके साथ प्रेशियस मेटल गोल्ड साइडवेज है, सिल्वर ने थोड़ा ज़्यादा ड्रॉप दिखा दिया। फ्लैग पैटर्न अभी भी हम इसको बोलेंगे, आज की कैंडल की क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है, बट मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म में अभी सिल्वर ये अपनी यहाँ से जो एक ट्रेंड लाइन जाएगी इसको तोड़ना नहीं चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं स्टॉक के बारे में। तो स्टॉक के बारे में क्योंकि कल मैंने बताए थे, हालांकि इसमें कुछ हुआ नहीं, तो ये सबसे एक अच्छी बात थी जो मैं आपको बता रहा हूँ कि मार्केट ने पांच मिनट के अंदर ही स्टार्टिंग में प्रीवियस डे लो निकाल दिया, तो हम कंफ्यूज नहीं हुए। तो हमने कल चार्ट स्टडी की थी केनरा बैंक पे, लेकिन क्योंकि हम वन थर्टी वन के ऊपर गए नहीं तो इसके अंदर कुछ you know ध्यान देने लायक नहीं था। और रिलायंस के अंदर भी वही हुआ, इसके अंदर हम सोच रहे थे थ्री जीरो थर्टी के ऊपर, मतलब तीन हज़ार तीस, तीन हज़ार पैंतीस जाए तो हम ध्यान दें इस काउंटर में, लेकिन फिर गैप डाउन के बाद सीधा नीचे गए, तो ये एक पॉजिटिव था कि इसमें हम ट्रैप नहीं हुए। लेकिन हाँ, जो प्रीवियस जो हमारे काउंटर डिस्कस कर रहे थे फॉर द इलेक्शन रिजल्ट, हालांकि अच्छा परफॉर्म किए, लेकिन आई थिंक यहाँ पे फिर कॉस्ट का ज़रूर एसएल लग गया होगा, या फिर थोड़ा और नीचे अगर हम देखें तो क्योंकि आरआर अच्छा ही था इन काउंटर में, ऑलरेडी हम देख सकते हैं मेजर सपोर्ट 291 पे था, यहाँ पे ब्रेक लेकिन थोड़ा ऊपर मिला था। आ, एक बार यहाँ पे थोड़ा बहुत रिस्क था तो थोड़ा ये ज़्यादा नीचे गया, लेकिन अगर कोई ट्रेडिंग डिसिप्लिन से स्टॉप लॉस लगा के अगर करता है तो उसमें दिक्कत नहीं। सिमिलरली कंटेनर कॉनकॉर खुला साइड मतलब खुला सेम प्रीवियस हाई के उधर आज ओपन हुआ, हल्का सा गैप अप था, बहुत ही मामूली सा, और उसके बाद फिर ये भी नीचे चले गए। लेकिन ये ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट नीचे गया। आप देखिए पाँच मिनट का चार्ट देखेंगे तो थोड़ा बहुत एग्जिट करने का यहाँ पे मौका भी था। कल के ओपनिंग लेवल तक अगर हम देखें तो साढ़े दस बजे तक था, मतलब वापस से रिवर्स होके आया था अपने वेज के सपोर्ट से। दोस्तों एक और ये इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली है कि किस तरीके से ये टेक्निकल पैटर्न काम करते हैं। यहाँ पे वेज का हायर ब्रेकआउट हो गया था, उसके बाद भी देखो ये वेज के ना लोअर सपोर्ट पे आप देख रहे हो कि कॉनकॉर ने एक बार रिवर्सल ले लिया, सीधे एग्जैक्ट यहाँ पे लाइन से रिवर्सल ले लिया, लेकिन जब फिर से ये टूटा तो ब्रेकडाउन हो गया। फिर तो क्या देखने मिला, ऊपर फॉल्स ब्रेकआउट हो गया और नीचे ब्रेकडाउन हो गया। और ब्रेकडाउन के टाइम देखें तो इसका जो भी इसकी लेंथ आएगी लगभग उसको इसने पूरा करने की ओर बढ़ पड़ा ये। अब करना क्या है फाइनल कंक्लूजन, तो मेरे हिसाब से कल का एक दिन देख सकते हैं। अगर सिर्फ स्पेकुलेशन की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे intraday two two to three days कि थोड़ा बहुत डेटा हमको यहाँ पे लगेगा, जो कि आज के ट्रेडिंग सेशन का डेटा से शायद पॉसिबल नहीं है, और जिस हिसाब से नंबर्स आएंगे और तो ये सब देखना पड़ेगा। तो कल मॉर्निंग तक कुछ थोड़ा और पिक्चर क्लियर होगा। बाकी दोस्तों मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, नए हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in the next video.